एक घंटे की वीडियो भी बनाएंगे, उस पर ऐड भी लगाएंगे और उस पर स्पॉन्सरशिप भी करेंगे। चौदह तारीख को दिन में यार एक न्यूज आती है और हमें पता चलता है कि सरकार ने दसवीं के एग्जाम्स को कैंसिल कर दिया और बारहवीं के एग्जाम्स को POSTPONE कर दिया गया है। अब उसी रात को यार एक ऑनलाइन कोचिंग से कॉल आती है मेरे पास, ठीक है, मेरे को नहीं पता था, अननोन नंबर है। उन्होंने एग्जैक्ट शब्द यार उनके मैं बता देता हूँ तुम्हें। उन्होंने बोला कि यश बेटा देख, boards और JEE ये सारा जो गेम है ना, POSTPONE होने की वजह से, कैंसिल होने की वजह से इस वक्त बच्चों की बिल्कुल फटी पड़ी है। तो अपन क्या करते हैं, एक कोर्स निकाल देते हैं पाँच दस हज़ार रुपये का और हज़ार बच्चों का एम रख रहे होंगे, रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल रहेगा। इसका मतलब जितने कोर्स बिकेंगे साठ परसेंट मेरा होगा, चालीस परसेंट तेरा होगा। अगर हज़ार कोर्स बेच देते हैं हम तो एक करोड़ रुपए बन जाएंगे। बच्चे तो तूने सही खींच ही रखे हैं, तो फिर आसान है, अपना दो महीने का मस्त सीजन निकलेगा, पैसे कमाएंगे। दो बातें, बच्चों की फटी पड़ी है इस चीज़ का मतलब मेरे को समझ नहीं आता, और दूसरी चीज़ बच्चे खींच रखे हैं। मैंने कहा अंकल सर जो भी हो आप, ये जो बच्चे हैं ना, जैसे आपके लिए पेड़ पर पैसे उगते हैं, ऐसे ये मेरे लिए बच्चे ऐसे नहीं हैं। ये जो छोटी सी कम्युनिटी बनी है ये मैंने बनाई है अपनी प्यार मेहनत लगन से, ठीक है, और इन बच्चों का भी उतना ही प्यार है इसमें जितना मेरा है। तो आपका आइडिया बहुत नेक है, बहुत सारे पैसे कमाओ, करोड़पति बनो, BMW खरीदो, कोई दिक्कत नहीं है, बट इस काम के लिए मेरी माफ़ी किसी और यूट्यूबर को ढूंढ लो। मैं बस इस स्टोरी के थ्रू यार ये बताना चाहता हूँ तुम्हें कि तुम्हें ये चीज़ समझनी होगी कि ये जो कॉर्पोरेट्स हैं ना यार, ये तुम्हें बहुत अलग लेवल पे कंट्रोल कर रहे हैं, तुम्हारे इमोशंस के साथ खेला जा रहा है। इन लोगों को भी पता है कि यार दसवीं बारहवीं का जो एग्जाम है ये बच्चों को पता है इंपॉर्टेंट है, इनके माँ बाप को स्पेशली पता है इंपॉर्टेंट है, और अगर तुम लोग बोलोगे अपने पेरेंट्स से तो फिर वो इस चीज़ में कोर्स खरीद लेंगे। तुमने देखा होगा यार जब से ये न्यूज़ आई है उसके बाद कितने सारे लोग वीडियोस बना के अपने कोर्सेज बेचने में लग गए हैं। बहुत तगड़ा गेम चल रहा है जिसके बारे में यार तुम लोगों को आइडिया भी नहीं है। छोड़ते हैं सारी बात, ठीक है, मेन टॉपिक पे आ जाते हैं। मोटी मोटी बात यह है यार कि सरकार ने जो हमारे बारहवीं के एग्जाम है वो POSTPONE कर दिए हैं, जून में डिसीजन आ रहा होगा। और इसके अलावा यार जो JEE का एग्जाम है, ऐसा मैं मानता हूं कि वो भी POSTPONE हो जाएगा। एडमिट कार्ड जब तक नहीं आए हैं और जो स्थिति मेरे को लग रही है कोविड की, उसके हिसाब से JEE भी POSTPONE होना चाहिए। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह है यार कि एक बहुत अच्छा मौका, एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हम सबके लिए निकलती है, और वो होने वाली है यार बोर्ड एग्जाम के अंदर बहुत बहुत अच्छा स्कोर करने की। यहां पर यार ऐसा सीन हो रहा होगा अगले दो तीन महीने में, जो अस्सी नंबर वाला है वो नब्बे तक पहुंच रहा होगा, नब्बे वाला पिचानवे में पहुंच रहा होगा और पिचानवे वाला अट्ठानवे पर बैठा होगा। और यहां पर मेरे को फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारे प्री बोर्ड में चालीस नंबर आए, पचास नंबर आए या साठ नंबर आए, सब लोग अच्छे नंबर ला रहे होंगे बोर्ड एग्जाम्स में भी और आईआईटी के पेपर में भी। जरूरी है कि अगले दो तीन महीने साथ बने रहे, एक एल्डर ब्रदर की तरह यार मैं तुम्हें गाइड करना चाहता हूँ।
आईआईटी में इतने सारे दोस्त हैं, सबको लाके भी यार यहाँ पर खड़ा कर दूंगा। बस इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग सब साथ मिलकर चल रहे हो। बोर्ड का जो ये स्कोर आएगा यार तुम्हारा, एक चीज समझ लो यार, जो तुम्हारा सीवी बनता है कॉलेज में आके, रेज्यूमे बनता है, जैसे बायोडेटा बनता है शादी का, ऐसे सीवी रेज्यूमे जो तुम्हारा बनता है, इसमें हमेशा के लिए लिखा जाएगा, ठीक है। किसी भी तुम कॉलेज की प्लेसमेंट लोगे, जॉब लोगे, तब ये वाली चीज़ तुम्हारी देखी जाएगी। तुम आईआईटी में पढ़ने के बाद आईआईएम से एमबीए करना चाहोगे तो वहां पर भी तुम्हारा ये जो बोर्ड का स्कोर है ये देखा जाएगा। तो इंपॉर्टेंट तो है यार। और अब देखो यार, सरकार ने ये चीज़ मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा क्लियर एविडेंट बोल दिया है कि पंद्रह दिन पहले तुम्हें पता चल रहा होगा और एक जून को डिसीजन हो रहा होगा। तो मैं यार तुम्हें बता सकता हूँ, ठीक है, फॉर श्योर तुम्हारे जो बोर्ड के एग्जाम्स है ना, ये जुलाई से पहले तो शुरू नहीं होने वाले। अभी मेरे को नहीं पता तुम इस वीडियो को कब देख रहे हो, बट जब मैं शूट कर रहा हूँ तो इस पॉइंट से लेके जुलाई आने तक अभी हमारे पास ढाई महीने का समय है। और मैं बता रहा हूँ ढाई महीने बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तुम्हारी नैया डूबी हुई है, तुम्हारी लो परसेंटाइल आई है JEE में फरवरी और मार्च अटेम्प्ट में, तुम बहुत कुछ कर सकते हो इस पॉइंट पे भी यार। यार मेरे खुद के बोर्ड एग्जाम में 2019 में 95% मार्क्स आए थे और मैं तुम्हें यार स्ट्रांगली एडवाइस करूंगा ये चीज़ कि तुम इस वक्त बोर्ड एग्जाम्स को सेफली साइड में रख सकते हो। बट इसका मतलब ये नहीं समझना हमें कि हमारी मेहनत कम हो रही होगी, मेहनत तो हमारी और ज़्यादा हो रही होगी, बट वो मेहनत यार हमारी बोर्ड एग्जाम पे ना जाके JEE की तरफ जा रही होगी। मुझे पता है यार कि तुम्हें एक ब्रेक की ज़रूरत है and it is a well needed break. तुमने यार पिछले एक साल में बहुत सारी चीज़ें देखी हैं यार, बहुत सारे लोगों की फैमिलीज अफेक्ट हुई हैं कोविड से, फाइनेंशियल कंडीशंस की धज्जियां उड़ा दी हैं, तुमने ऑनलाइन क्लासेस झेली हैं यार। तो मैं समझ सकता हूं कि यार एक ब्रेक की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, बट इंपॉर्टेंट एक चीज़ ये भी है यार कि पिछले एक साल में तुम स्ट्रगल करना सीख गए हो। और मेरे को यार किसी ने कहा था कि यार अगर तुमने लाइफ के थपेड़े झेलना सीख लिया ना साहब, तो तुम बहुत बड़ा कर जाओगे कुछ लाइफ में। इंपॉर्टेंट ये है कि यार बस डटे रहना है हमें। तो तुम्हें ब्रेक चाहिए तो तुम ब्रेक लो यार, तुम एक दिन का ब्रेक लो, दो दिन का लो, तीन दिन का लो, बट जिस दिन शुरू करोगे JEE की पढ़ाई, वो तुम्हारे लिए यार एक नई शुरुआत होनी चाहिए। बैठेंगे यार तो ऐसा बैठेंगे कि यार उठने का मन ना करे। कोविड होगा यार और लोगों के लिए, हमारे लिए कोविड नहीं है, ठीक है। कोविड ने बहुत लोगों का काम रोका होगा, हमारा काम नहीं रुक रहा होगा और हम इस एग्जाम को यार निकालने वाले हैं। ब्रेक लो यार, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, एक हफ्ते का भी ब्रेक लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट जिस दिन JEE की तैयारी शुरू कर रहे होंगे वो हमारी यार एक नई शुरुआत होनी चाहिए। अबे यार दुनिया को रोक दिया होगा पूरे कोविड ने, बट हम लोग नहीं रुक रहे होंगे यार। नींद आ रही है तो आने दो यार, दर्द हो रहा है तो होने दो, बट हमारा साम दाम दंड भेद कुछ भी लगा देंगे, बट JEE पे यार हमारा लेजर FOCUS होना चाहिए, क्योंकि अगर तुम्हारा नहीं होगा तो किसी और का होगा, और अगर किसी और का होगा तो यार वो तुमसे आगे निकल जाएगा, क्योंकि परसेंटाइल का गेम यहाँ पर चलता है साहब। कुछ बच्चे मेरी ओपिनियन पूछ रहे थे कि भैया आप बताओ आपको क्या लगता है, तो यार मैं सिंपल से फैक्ट स्टेट कर देना चाहता हूँ तुम्हारे सामने। एडमिट कार्ड्स का तुम्हारे अभी तक कोई अता पता नहीं है, नंबर वन। केसेस भारत में दो लाख के पार हो चुके हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा, पिछली बार से भी बड़ा पीक आ चुका है। मेरे खुद के दोस्त अफेक्टेड हैं यार कोविड से, मेरी गली में इतने सारे केसेस हैं, डेथ्स हो रही है हमारे एरिया में, तो मैं एक्सपेक्ट नहीं करता ऐसी सिचुएशन में किसी को भी JEE दे वो एग्ज़ाम। और यार मैं ना सिंपल सी बात समझता हूँ, ठीक है, सिंपल सा दिमाग लगाए तो ठीक है, ये वाला अटेम्प्ट कैंसिल हो गया, पोस्टपोन हो गया, जो भी हो गया, बट अगले अटेम्प्ट के बारे में तो अभी हमारे पास जानकारी नहीं है ना, तो मई वाले अटेम्प्ट के लिए तो हमें अभी पढ़ते रहना है। यार पिछली बार ना JEE 2020 के वक्त भी यही सारे सीन हुआ था, ठीक है, तुम्हारे सीनियर्स ने जब एग्जाम हुआ था तब भी हुआ था। जो लोग इस चक्कर में पड़ गए थे ना यार पोस्टपोनमेंट के, ये बिल्कुल दलदल है भाई, और ये तुम्हें अंदर ही अंदर खींचता चला जाएगा। इन चक्करों में नहीं पड़ना है, वरना पेपर इतना बुरा डूबेगा कि संभालना यार मुश्किल हो जाएगा। एक घंटे की वीडियो भी बनाएंगे, उस पर ऐड भी लगाएंगे और उस पर स्पॉन्सरशिप भी करेंगे, सारे काम करेंगे और फिर बोलेंगे हम सपोर्ट कर रहे हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, कोर्स खरीद लो गाइस। अजीब यार मजाक बना रखा है, बट कस्टमर तुम हो, कंज्यूमर तुम हो, तुम्हारे हाथ में पावर है यार इन लोगों को और ऊपर उठाने की, या इस चीज़ पे यार ये जो मोनोपोली बनी हुई है इनको गिराने की। ये यार ये वाली पावर सिर्फ तुम लोग हैं, तुम लोग कंट्रोल करते हो, तुम्हें इन चीज़ों से यार अफेक्ट नहीं होना है। ये वाली वीडियो यूट्यूब पे तुम देख रहे हो, इसके इर्द गिर्द जो वीडियो आ रही है, अब क्या करना है इस वीडियो को खत्म करने के बाद इनके आसपास नहीं जाना है। अगर अप नेक्स्ट वाली जो वीडियोस आ रही है नहीं देखनी है, मेरी भी आ रही है तो भी नहीं देखनी है, फोन बंद करना है और पढ़ाई में लगना है। और यार सच्ची बता रहा हूं, अगर इतना भी नहीं कर सकते ना, तो जो तुमने सपना देखा था कि मैं यहां जाऊंगा, मैं वहां जाऊंगा, तो तुम अपने सपने नहीं बना रहे हो, तुम खुद को बना रहे हो। एंड में यार यही कहूंगा कि अगले जो दो ढाई महीने हैं हमारे, इसमें हम अपनी लिमिट्स को पुश कर रहे होंगे भयंकर तरीके से। अगले जो तुम्हारे चार पांच साल की ट्रेजेक्ट्री है वो तुम्हारे ये जो दो ढाई महीने आगे के ये डिसाइड कर रहे होंगे कि तुम आईआईटी में, बिट्स में, एनएसआईटी में, ट्रिपल आईटी में, टॉप कॉलेजेस में कंट्री के पढ़ रहे होंगे, या तुम एक लोकल कॉलेज में पढ़ रहे होंगे। चॉइस यार सिर्फ तुम्हारी रहने वाली है। इसी नोट पे यार आज वाली वीडियो खत्म करते हैं। लाइक कर देना अच्छी लगी, कमेंट करके बताओ अगर कोई भी और वीडियो तुम चाहते हो, JEE का स्केड्यूल वगैरह तुम्हें चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और डटे रहना है यार लाइफ में भाई, मचाते रहो। And it's a wrap up, bye.